नमस्कार साथियों, आज हम लोग practice set 20 सॉल्व करेंगे और practice set 20 में कौन-कौन से प्रश्न आए हैं इनको देख लेते हैं। और मैं ये आशा करता हूँ कि आपकी तैयारी बहुत बढ़िया चल रही होगी। साथ ही आपकी परीक्षा की जो डेट है वह भी संभावित रूप से देखिए 17 और 18 दो ता-, दो तिथियाँ निश्चित हैं। पूर्व पहले से भी ये चीज़ें क्लियर थीं, लेकिन डेट क्या है अब दो पाली एक दिन में 17 और 18 में दोनों दिन में दो दो पाली पेपर होना संभव है, ऐसी चीज़ें ठीक है सुनने में आ रहा है। तो आपकी तैयारी और भी अच्छी होनी चाहिए। रिवीजन खूब ढेर सारा करिए, देखिए क्वेश्चन की वैरायटीज़ पे भी ध्यान रखिए और ढेर सारे प्रश्न एक ही प्रकार के करते चलिए और चीज़ों को थोड़ा सा दिमाग में इस्टेब्लिश भी रखिए, ठीक है, जिससे कि उस समय आपके प-, पेपर में बहुत ज़्यादा आपको कठिनाई का सामना ना करना पड़े, ठीक है। तो आइए पहला प्रश्न हम लोग देखते हैं, विसर्ग, ठीक है, विसर्ग का उच्चारण स्थान पूछा गया है। आप लोग जानते हैं कि जो शब्द हैं उनके हमें तो विसर्ग का यहाँ पर क्या करना है, उच्चारण स्थान बताना है, ठीक है, कि कौन, कौन सा है, कंठ है, ओष्ठ है, तालव्य है, अनुनासिक है। साथियों आप जानते हैं कि संस्कृत में एक सूत्र है अकुह विसर्जनीय नाम कंठ, ठीक है, अकुह विसर्जनीय नाम कंठ। उस सूत्र से देखेंगे तो अ का वर्ग और जो है विसर्ग, ठीक है, ये सब क्या है आपकी कंठ ध्वनियां हैं, ठीक है। साथ ही हा को भी ले लीजिए, ठीक, हा एक वर्ण है जो कि वह भी आपका कंठ संस्कृत में माना गया है, ठीक है। तो विकल्प जो होगा आपका सही हो जाएगा ए, ठीक है। तो कौन कौन से वर्ण आएंगे कंठ में, अ, का वर्ग, विसर्ग और ह, ठीक है। सूत्र क्या है, अकुह विसर्जनीय नाम कंठ, ठीक है, अकुह विसर्जनीय नाम कंठ सूत्र का नाम है। इस सूत्र से जो विसर्ग चिन्ह आपका यहाँ पर दिया हुआ है या इसका उच्चारण स्थान क्या होगा, इसका उच्चारण स्थान कंठ होगा, ठीक है। साथ ही ओष्ठ, ओष्ठ से कौन से तार, वर्ण बोले जाते हैं और तालु से कौन से, तो आप लोग जानते हैं प वर्ग जो है किससे बोला जाता है, ओष्ठ से बोला जाता है, ठीक है। और आपका जो च वर्ग है यह किससे, इसका उच्चारण स्थान क्या है, तालव्य है, ठीक है। साथ ही देखिए तो आपका क वर्ग हो गया, प वर्ग हो गया, च वर्ग हो गया। ट वर्ग का जो उच्चारण स्थान क्या है वो क्या है, मूर्धा है, ठीक है, मूर्धा है, ठीक है। साथ में देखा जाए तो ता वर्ग का उच्चारण स्थान क्या होगा? साथियों जानते हैं आप ता वर्ग का उच्चारण स्थान दंत होता है, ठीक। मूर्धा तो कंठ, ओष्ठ, तालव्य, मूर्धा और दंत। चलिए कुछ और भी चीज़ें हैं जिनको हम लोग रिवाइज कर लेते हैं। श, इसका उच्चारण स्थान क्या है? तालु, ठीक है, इसका उच्चारण स्थान। स, इसका उच्चारण स्थान क्या है? दंत। इस स का उच्चारण स्थान क्या है? मूर्धा, ठीक है। इन सब चीज़ों को भी आपको याद रखना है, ठीक। तो ये सारी चीज़ें आपको याद रहनी चाहिए जिससे कि आपकी तैयारी में कोई कमी कोर कसर न रह जाए। आगे चलेंगे, अगला प्रश्न देख लेते हैं। मिश्रित संयुक्त वाक्यों में विरोध का भाव प्रकट करने के लिए किस विराम चिन्ह का, मिश्रित और संयुक्त वाक्य है और उसमें विरोध का जो भाव प्रकट करना है उसको प्रकट करने के लिए किस विराम चिन्ह का प्रयोग किया जाता है? तो आप लोग साथियों जानते हैं कि उसको प्रकट करने के लिए हम लोग एक चिन्ह है हमारे पास, अर्धविराम, ठीक है, इस चिन्ह का प्रयोग करते हैं। साथ ही आप देखिए तो जो उपविराम है इसका चिन्ह यह होता है, उपविराम या कोष्ठक देख लीजिए। तो कोष्ठक का क्या है, कई प्रकार के कोष्ठक होते हैं, ठीक है। एक कोष्ठक का प्रकार ये है, एक कोष्ठक का प्रकार ये है, ठीक, और एक कोष्ठक का प्रकार ये है। ये कोष्ठकों ये कोष्ठक हैं जो कि विराम चिन्हों में प्रयुक्त होते हैं। योजक चिन्ह कौन सा है साथियों? देखिए इसको डैश, जिसको कि हम लोग डैश अंग्रेजी में कहते हैं, इसी को हम लोग क्या करते हैं, योजक चिन्ह भी कहते हैं, ठीक है। तो कभी-कभी द्विरुक्ति शब्दों में या समान शब्दों में या विलोमार्थी शब्दों में बीच में इसका प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तो इस तरह से देखा जाए तो मिश्रित और संयुक्त वाक्यों का भी जो विरोध प्रकट करने के लिए जो हम लोग चिन्ह इस्तेमाल करते हैं वह कौन सा चिन्ह होता है? विराम चिन्ह, अर्धविराम, ठीक है। साथ ही इन चीज़ों को आप याद बढ़िया ढंग से करते चलिए। निम्नलिखित में से संज्ञा की दृष्टि से असंगत युग्म कौन सा है? असंगत युग्म आपको बताना है, ठीक है। बंदर है जातिवाचक संज्ञा, मोटाई है भाववाचक संज्ञा, नेपाल है व्यक्तिवाचक संज्ञा, ठीक है। बंदर देखिए पूरे के पूरे बंदर जाति का बोध कराता है, ठीक है। बंदर जो शब्द है वह बंदर की जितनी भी प्रजातियां हैं उनका बोध कराता है, इसलिए वह जातिवाचक संज्ञा है। मोटाई जो है मोटा शब्द से बना हुआ है और मोटाई में जानते हैं आप लोग भाववाचक संज्ञा है ना। मोटाई जो है स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, ठीक है। नेपाल देखिए व्यक्तिगत रूप से एक राष्ट्र का नाम है, इस वजह से इसको हम लोग क्या करेंगे, व्यक्तिवाचक संज्ञा मान लेते हैं। जबकि घृणा जो है, यह घृणा जो है, यह शब्द जातिवाचक नहीं है। क्यों? क्योंकि यह भाववाचक शब्द है। तो जो विकल्प है असंगत युग्म का वह डी है, ठीक है, आपका डी विकल्प होगा सही। तो इसको आप लोग देख लीजिएगा। वैसे संज्ञा के कितने भेद होते हैं, आप लोग पांच भेद जानते हैं। निम्नलिखित जोड़ों में से उत्तम पुरुष, ठीक है, उत्तम पुरुष वाले जोड़ों को पहचानिए। कौन सा उत्तम पुरुष वाला जोड़ा है, जोड़े को पहचानिए। यहाँ पर जोड़ा गलत लिखा हुआ है, जोड़े को पहचानिए, ये होना चाहिए। तो साथियों जानते हैं मैं, हम, तू, तुम, वह, वे, ये पुरुषवाचक, ठीक है, किसके? पुरुषवाचक सर्वनाम के सभी भेद, ठीक है, पुरुषवाचक सर्वनाम के सभी भेद हैं। तो अगर देखा जाए तो इसके तीन भेद होते हैं, ठीक है, कौन कौन से? उत्तम पुरुष, जो वक्ता कुछ कहने वाला होता है उसको क्या कहते हैं? उत्तम पुरुष कहेंगे, उत्तम पुरुष। मध्यम पुरुष, जो सुनने वाला होता है उसको क्या कहते हैं? मध्यम पुरुष। और जिसके बारे में बात होती है वह क्या कहलाता है? अन्य पुरुष, ठीक है। मतलब जो उत्तम पुरुष है वह अन्य मध्यम पुरुष से जो कोई बातचीत कहता है किसी दूसरे तीसरे व्यक्ति के बारे में, वह पुरुषवाचक, ठीक है। तो पुरुषवाचक से तात्पर्य क्या है? बातचीत करने के माध्यम पे देखा जाए तो दो पुरुष अथवा स्त्री ही होते हैं, तो बातचीत करते हैं तो उनके बीच में जो वार्तालाप होती है तो दो तो प्रत्यक्ष होते हैं, एक अप्रत्यक्ष होता है। तो जो अप्रत्यक्ष होता है उसके बारे में बातचीत होती है तो वह अन्य पुरुष होता है। जो बात सुनता है उसे हम लोग मध्यम पुरुष कहते हैं। और जबकि जो कहने वाला होता है वह क्या है? उत्तम पुरुष। तो आप जानते हैं उत्तम पुरुष का जो सर्वनाम है मैं, हम, ठीक है, और मध्यम पुरुष का तू, तुम, ठीक, साथ ही अन्य पुरुष का वह, वे। ये चीज़ आपको याद रखना है। तो आपको जोड़ा सही पहचानना है, उत्तम पुरुष वाला जो विकल्प आपका ए है वह सही हो जाएगा। ठीक है, इस चीज़ को याद रखिएगा। आगे चलेंगे। निम्नलिखित शब्दों में से कौन से, कौन सा शब्द विशेषण, ठीक है, विशेषण नहीं है? तो साथियों देखिए, शासन, अनुशासन, अनुशंसा, अनुशासित। साथियों आप लोग जानते हैं कि इत प्रत्यय लगा करके हम लोग क्या करते हैं कि आ, विशेषण निर्माण करते हैं। ठीक है, इत प्रत्यय हो गया, इक प्रत्यय हो गया, तो इन शब्दों को लगा करके हम लोग क्या करते हैं, विशेषण का निर्माण करते हैं। तो इस प्रक्रिया को हम लोग देखेंगे तो अनुशासन शब्द में, अनुशासन शब्द में इत प्रत्यय लगा करके हम लोग क्या करते हैं, अनुशासित शब्द बना लेते हैं, जो कि विशेषण का शब्द होता है। ठीक है, अनुशासित शब्द किसका है, विशेषण का शब्द है। ठीक, इनमें से सकर्मक क्रिया का वाक्य, सकर्मक क्रिया वाला वाक्य कौन सा है? साथ ही आपको बताना है सकर्मक क्रिया वाला वाक्य कौन सा है। सकर्मक क्रिया किसको कहते हैं आप लोग जानते हैं। सकर्मक क्रियाएं कितने, क्रिया कितने प्रकार की होती है? क्रिया दो प्रकार की होती है। कौन कौन सी? एक तो सकर्मक क्रिया होती है और एक क्या होता है, अकर्मक क्रिया। जिस वाक्य में क्रिया का प्रभाव कर्ता पे ना पड़ करके बल्कि कर्म पर पड़ता है तो वह सकर, सकर्मक क्रिया होती है। और जिस वाक्य में क्रिया का प्रभाव सीधे सीधे कर्ता के ऊपर पड़ता है तो वह अकर्मक क्रिया होती है। ठीक है, तो इस दृष्टि से देखा जाए तो बालक खिलौना पाकर खुश है या हंसता है, बालिका निबंध लिख रही है, मंदाकिनी सोती है, पक्षी आकाश में उड़ते हैं। तो साथियों देखिए, इसमें जो आपको चाहिए कि कर्म वाला, क्यों? क्योंकि हमें सकर्मक क्रिया का पहचान करनी है। तो देखिए इस वाक्य में आपको निबंध जो शब्द है लिखना मिल जाएगा कि बालिका तो क्या है, कर्ता तो है, लिख रही है, लेकिन लिखना किसका हो रहा है, निबंध का। ठीक है, क्या लिख रही है? जब भी कर्म का पहचान करना हो, कर्म वाक्य में है या नहीं, तो वाक्य में आप क्या लिखें, तो लिखिए बालिका क्या कर रही है। तो आप देखेंगे इसका जवाब मिलेगा बालिका निबंध लिख क्या लिख रही है, तो निबंध लिख, यहाँ कर नहीं करिएगा, यहाँ पर कर लीजिएगा क्या लिख रही है, ठीक है, लिख रही है तो निबंध लिख रही है, तो आपको आंसर मिला निबंध। तो जब इस प्रकार से आप कौन और क्या से निश्चित कर लेंगे तो साथ ही आपको आसान हो जाएगा सकर्मक क्रिया पहचानना, ठीक है। तो ये आपको लिख करके बा, बालिका निबंध लिखती है, लिख रही है, इस वाक्य में क्या है कि सकर्मक क्रिया का है, ठीक है। आगे चलते हैं। निम्नलिखित विकल्पों में से एक वाक्य संयोजक क्रिया विशेषण से संबंध रखता है, ठीक है, संयोजक क्रिया विशेषण से संबंध रखता है। साथियों जानते हैं वह खाकर स्कूल गया, मैं जाकर देखूंगा, तुम किताब खोलकर पढ़ोगे, जब आप आज्ञा देंगे तब मैं उठूंगा, ठीक है। तो संयोजक का मतलब क्या होता है, जोड़ने वाला, जो वाक्य को जोड़ता हो, ठीक है। तो जब आप विकल्प डी में देखेंगे तो जब और तब आपको संयोजक क्रिया विशेषण देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो यह जो प्रश्न होगा आपका विकल्प में वाक्य जो आप परीक्षित कर रहे हैं, परीक्षण यहाँ पर देख रहे हैं, तो इसमें जब देखेंगे तो आपको तब और जब दो क्रिया विशेषण मिलेंगे जो संयोजक का काम करते हैं, ठीक है। किसका काम करते हैं, संयोजक का काम करते हैं, इसलिए इस वाक्य में क्या है, संयोजक क्रिया विशेषण है, ठीक है। संयोजक संयोजक क्रिया विशेषण है, ठीक। साथियों आप जानते हैं क्रिया विशेषण के कई भेद होते हैं, ठीक है। कितने भेद होते हैं क्रिया विशेषण के भेद कई होते हैं। तो क्रिया विशेषण के प्रमुख रूप से देखा जाए तो चार भेद, ठीक है। प्रमुख रूप से देखा जाए तो चार भेद हैं। कौन कौन से? कालवाचक क्रिया विशेषण, कालवाचक, स्थानवाचक, कालवाचक, स्थानवाचक और परिमाणवाचक।
परिमाणवाचक। साथ ही देखिए तो आपको और भी भेद मिलेंगे। एक होता है रीतिवाचक, ठीक है, रीतिवाचक विशेषण भी आपका एक प्रकार का भेद है, ठीक है। रीतिवाचक, परिमाणवाचक और रीतिवाचक क्रिया विशेषण, ठीक है, ये चार तो आपके रहे क्रिया विशेषण के भेद, ठीक है। ये किस आधार पर है? तो देखिए ये अर्थ के आधार पर है। किस आधार पर है? तो ये अर्थ के आधार पर है, ठीक है, अर्थ के आधार पर। इस चीज को नोट करेंगे आप, अर्थ के आधार पर है, कालवाचक, स्थानवाचक, परिमाणवाचक, रीतिवाचक, ठीक है। इन सब चीज़ों को आपको याद रखना चाहिए क्योंकि भेद को भी पूछा जा सकता है और जब भेद के बारे में पूछेगा तो आपको बताना पड़ेगा, ठीक है। प्रयोग के आधार पर तीन प्रकार के होते हैं, ठीक है, साधारण, संयोजक और अनुबद्ध। अभी ये किसके आधार पर है संयोजक? तो ये है आपका प्रयोग के आधार पर, ये अर्थ के आधार पर है, ये प्रयोग के आधार पर है, ठीक है। संयोजक हो गया, अनुबद्ध हो गया और साधारण क्रिया विशेषक, ठीक है। तो इन सब चीज़ों को आपको नोट कर लेना चाहिए। आगे चलेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पुल्लिंग का है? देखिए पुल्लिंग का शब्द पूछा गया है, कौन सा शब्द पुल्लिंग का है? चार शब्द दिए गए हैं और चारों ही शब्दों में देख करके आपको बताना है कौन सा शब्द पुल्लिंग का है। तो साथियों हम लोग वाक्य प्रयोग करते हैं किसके लिए? लिंग निर्धारण के लिए, ठीक है। तो जोगी, जोगी वन में रहता है, ठीक है, वो आप हम लोग कर लेंगे। नर्मदा, नर्मदा गुजरात में बहती है। अमावस्या, कल अमावस्या, कल अमावस्या थी। वक्त्री भाषण देती है। साथियों देखिए सभी का वाक्य प्रयोग करने पर जब आप देखेंगे तो क्रिया रहता जो है वह पुल्लिंग की क्रिया है, ठीक है। और बाकी स्थान पर देखेंगे सभी क्रियाएं क्या है, स्त्रीलिंग बोधक हैं, ठीक है। तो जो आपका जोगी शब्द होगा यह क्या है, पुल्लिंग का शब्द है, ठीक है। कौन सा शब्द है, पुल्लिंग का शब्द है, तो आप इसको नोट कर लेंगे। आगे चलेंगे। गौ, गौ एक शब्द है जिसका वचन पहचानना है, ठीक है, किस वचन में है। तो देखिए सदा बहुवचन में होता है गौ, एक वचन में होता है, हमेशा एक वचन में होता है या बहुवचन में। साथियों जानते हैं गौ जो है एक वचन में होगा और जबकि इसका जो गौवे शब्द बनेगा वो क्या है, बहुवचन हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें देखिए आपका जो विकल्प है वह सही होगा, गौ शब्द एक वचन में रहता है, ठीक। आगे चलेंगे। पानी बह रहा था, इस वाक्य में क्रिया किस काल का बोध करा रही है, ठीक है। इस काल, इस वाक्य में क्रिया किस काल का बोध करा रही है, तो वह संदिग्ध भूतकाल है, हेतु हेतु मद भविष्य काल है, हेतु हेतु मद भूतकाल है या अपूर्ण भूतकाल है। तो हम लोग वाक्य प्रयोग कर करके देख लेते हैं। संदिग्ध भूतकाल में क्या होता है कि मान लीजिए राम स्कूल गया होगा, ठीक है, गया होगा। हेतु हेतु मद भविष्य काल में क्या होता है, वे आए तो मैं जाऊं, ठीक। हेतु हेतु मद भविष्य भूतकाल में क्या होता है, वे पढ़ते, वे पढ़ते तो अवश्य सफल होते, ठीक है। मतलब यहाँ जो कार्य हो रहा है वो पहले ही हो गया होता तो सफल होते, ठीक है। तो देखिए इसको पढ़ेंगे तो आपको भूतकाल का बोध होता है, ठीक है। जबकि पानी बह रहा था, ठीक है, पानी बह रहा था। तो जो कार्य हो रहा है वह निश्चित रूप में भूतकाल में प्रारंभ हुआ था, लेकिन वर्तमान समय तक में क्या है कि वह संपन्न नहीं हुआ, कार्य चल ही रहा है, ठीक है, चल ही रहा था। तो ये जो शब्द होगा आपका अपूर्ण भूतकाल का होगा, ठीक है। तो आपका जो विकल्प होगा वह विकल्प आपका सही होगा डी। वाक्य भाववाच्य छांटना है, इस वाक्य में कौन सा दिए गए वाक्य में भाववाच्य है, इसको छांटना है। दादाजी के द्वारा अनिल को डांटा गया। किसको डांटा गया? अनिल को। तो देखिए यहाँ पर डांटने की जो क्रिया है वो दादाजी ने की, लेकिन उसका प्रभाव किसके ऊपर पड़ा? अनिल के ऊपर, ठीक है। तो अनिल क्या है? कर्म हो जाएगा। तो कभी भी जो भाववाचक वाक्य होता है, भाववाचक वाक्य में कर्म होगा ही नहीं, ठीक है, निश्चित रूप से। लेकिन अगर वाक्य कर्तृवाच्य है तो उसमें कर्म हो सकता है, ठीक है। भाववाच्य में बिल्कुल कभी नहीं होगा कर्म, और भाववाच्य के वाक्य में कर्म नहीं होगा तो कर्मवाच्य में भाव के भी नहीं होंगे, ठीक है। तोते से उड़ा नहीं गया, अशोक ने आइसक्रीम खाई, चोर पकड़ा गया, ठीक है। तो देखिए चोर आइसक्रीम खाई गई, क्या खाई गई? आइसक्रीम खाई गई, ठीक है। तो ये यहाँ पर कर्म आ गया, तो यह नहीं होगा। चोर पकड़ा गया, कौन पकड़ा गया? चोर पकड़ा गया, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए कोई भी आप देखेंगे कर्म है ही नहीं, लेकिन यहाँ पर जो क्रिया है वो भाववाचक नहीं है। जबकि आप देखिए विकल्प दूसरे में तो उड़ना क्रिया का जो उड़ा रूप है वह किस प्रकार का है? भाववाचक रूप है। जबकि गया, ठीक है, जो क्रिया है अन्य पुरुष बोधक क्रिया है, तोते से उड़ा नहीं जाता या उड़ा नहीं गया, ठीक है। तो ये जो आपका वाक्य होगा भाववाच्य का होगा, ठीक। आगे चलेंगे। अध्यापक को पुरस्कार दीजिए, ठीक है। इस वाक्य में कौन सा कारक है? संबोधन कारक। तो साथियों जानते हैं आप लोग संबोधन कारक का प्रारंभ में किसी को बुलाने के लिए किया जाता है, है ना। तो संबोधन कारक नहीं है इस वाक्य में। अधिकरण कारक में जानते हैं आप लोग में और पर कारक चिन्ह का प्रयोग होता है। कर्म कारक का जो चिन्ह है वो को है, ठीक है। और संबंध का जो कारक चिन्ह है का, के, की, रा, री, रे है ना, आप लोग इसको जानते हैं। ना नी ने भी होता है। तो आप देखिए ऊपर जो प्रयुक्त जो चिन्ह है वो को है, ठीक है। जबकि आप लोग जानते हैं कि कहीं पे जब किसी को कुछ दिया जाता है तो उसमें क्या होता है, देने के लिए संप्रदान कारक भी होता है, ठीक है। तो आपके दिमाग में संप्रदान कारक भी होना चाहिए और कर्म कारक भी होना चाहिए। देखिए देना तो यहाँ पुरस्कार हो रहा है, ठीक है, लेकिन संप्रदान कारक वापस वापसन में ना होने के कारण क्या है कि हम लोग कर्म कारक लगाएंगे, ठीक है। अगर संप्रदान कारक होता तो संभावना बदल जाती, इसका ध्यान रखिएगा आप लोग, ठीक है। आगे चलेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम है? आपको तत्सम शब्द बताना है, कौन सा शब्द तत्सम का है। तो आज मान लीजिए तत्सम शब्द बताने हैं, ठीक है, तत्सम शब्द बताने हैं और तद्भव। साथियों जानते हैं आज का जो अद्य होगा, ठीक है, तत्सम, और आज जो है यह तद्भव होगा। अक्षी एक शब्द है जो तत्सम में प्रयुक्त होता है, जबकि अक्ष के लिए आंख जो है वो तद्भव में प्रयुक्त होता है, ठीक है। अग्र, अग्र जो है वह किस प्रकार का शब्द है? तत्सम का है, लेकिन इसके लिए आगे शब्द का इस्तेमाल तद्भव में किया जाता है, ठीक। आग क्या है? आग आपका तद्भव शब्द है, जबकि अग्नि जो है आपको तत्सम में देखने को मिलता है। तो साथियों देखिए आज क्या है? तद्भव है, आंख तद्भव है, आग भी तद्भव है, जबकि अग्र जो है आपका विकल्प में तत्सम शब्द है, ठीक है। तो आप लोग इस अग्र को तत्सम शब्द ठीक करेंगे, तत्सम शब्द है। आगे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा उपसर्ग उर्दू का नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा उपसर्ग उर्दू का नहीं है? ठीक है, तो मतलब चार तीन तो उर्दू के ही होंगे, ठीक। देखिए आपके सामने एक उपसर्ग है खुश, ठीक है, खुश जो है उस उर्दू का उपसर्ग है, ठीक है। खुश नुमा, खुश किस्मत, खुश नसीब, ठीक, ये प्रकार कई प्रकार के शब्द हैं, ठीक है। कम जोर।
कम वक्त, कम वक्त, कम अक्ल, ठीक है, कम अक्ल भी एक शब्द है। ये सभी क्या हैं? आपके कम से बने हैं। गैर, अच्छा ये जो आपका आंसर होगा वह है उन, ठीक है, तो उन तीस, उन सठ, उन हत्तर, ठीक है, उन न्यासी। तो मतलब ये जो उन शब्द है ये संख्यावाचक शब्दों में प्रयुक्त किया जाता है। इसका अर्थ क्या होता है? एक कम होना, ठीक है, उन्नीस, उनतीस। गैर हाजिर, गैर कानूनी, गैर जिम्मेदार, ठीक है। इस प्रकार से ढेर सारे उदाहरण बनते हैं, इनको आप लोग देखेंगे, अभ्यास करेंगे, ठीक है, इस चीज़ को देख लीजिएगा। तो आपका जो विकल्प होगा वह विकल्प सी होगा, ठीक है। आगे चलते हैं। इनमें से लड़ाई जो शब्द है इसमें प्रयुक्त जो प्रत्यय है कौन सा है, इसको आपको बताना है, कौन सा प्रयुक्त हुआ है प्रत्यय। तो आप लोग जानते हैं साथियों, लड़ना एक शब्द है, लेकिन लड़ना का जो लड़ शब्द है यह क्या है? धातु है, ठीक है, और क्या है? लड़ना क्रिया है। तो ये कृदंत, इसमें जब आई लगाएंगे तो क्या हो जाएगा? यह क्रिया में जो प्रत्यय लगते हैं उनसे बनने वाले जो शब्द होते हैं उनको क्या कहते हैं? कृदंत कहते हैं, ठीक है। तो इसमें जो लगा हुआ प्रत्यय है वह क्या है? आई प्रत्यय लगा हुआ है, ठीक है। यह क्या है? कृदंत है। कृदंत क्यों है? क्योंकि क्रिया अथवा धातु में जो प्रत्यय लगते हैं उन प्रत्ययों को क्या कहा, क्या कहा जाता है? कृदंत कहा जाता है, ठीक है, कृत प्रत्यय कहा जाता है। और कृत प्रत्यय के लगने से जो नए शब्द बनते हैं उनको हम लोग कृदंत कहते हैं, ठीक, याद रखिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द आरोह का विलोम है? निम्नलिखित में से कौन सा शब्द आरोह का विलोम है? साथियों देखिए, प्ररोह, समारोह और निर्मोह नहीं है, जबकि जो आरोह है यह शब्द आरोह का अवरोह विलोम होगा, ठीक है। तो जो विकल्प आपका होगा वह कौन सा होगा? विकल्प आपका बी सही हो जाएगा, ठीक है। बहुमत का विलोम कौन सा है? बहुमत का विलोम कौन सा है? इसमें आप देखिए कौन सा विलोम हो सकता है। तो आप लोग जानते हैं बहुमत का, बहु का मतलब होता है अधिक और अल्प का मतलब होता है थोड़ा, ठीक है। तो बहुमत में जो विकल्प होगा कौन सा होगा, इसको निश्चित कर लीजिए थोड़ा सा। बहुमत का मतलब, बहु का मतलब अधिक और अल्प का मतलब थोड़ा। तो जानते हैं जहाँ पर अल्प लगा होगा वहाँ पर वही विकल्प हो जाएगा, ठीक है। बाकी ही हार का जीत होता है, ठीक है, विलोम जीत का हार। आगे चलते हैं। जल ही जीवन है, ठीक है, जल ही जीवन है। इसमें आपको पर्यायवाची शब्द बताना है, कौन से पर्यायवाची शब्द इसमें हैं, ठीक है। तो देखिए ललित है, इला है, वारी है। तो जानते हैं आप जो समीर शब्द है, समीर का क्या मतलब होता है? हवा, ठीक है। समीर का क्या मतलब होता है? हवा, पवन, वायु, है ना, वात इत्यादि, ठीक है। जबकि वारी का क्या मतलब होता है? वारी का मतलब क्या होता है? जल, पानी, अम्बुद, तोय, तोय भी पानी होता है, ठीक है। नीर मतलब नीर में भी पानी होता है, ठीक। तो ये सभी क्या है शब्द आपके पर्यायवाची शब्द हैं, ठीक है। को नोट कर लीजिएगा, वारी, अम्बु, नीर, पानी इत्यादि सब। आगे चलेंगे। रात, रात्रि एक शब्द है, रात शब्द का पर्यायवाची बताना है कि कौन सा शब्द पर्यायवाची नहीं है रात का। बताइए कौन सा शब्द पर्यायवाची नहीं है। तो आप लोग जानते हैं रजनी, यामिनी, विभावरी, ये सभी क्या है? रात्रि के पर्यायवाची होते हैं, ठीक है। जबकि कामिनी जो है यह पर्यायवाची नहीं है। कामिनी किसका पर्यायवाची है? कामिनी जो है यह स्त्री की पर्यायवाची है, ठीक है। नारी, स्त्री, रमणा, वामा, ठीक है। नारी, स्त्री, रमणी, और वामा, वामा में भी क्या है, वामा भी स्त्री को कहा जाता है, ठीक है। इस और आप लोग भी नोट कर लीजिएगा, चीज़ों को ध्यान से करते रहिए। आगे चलेंगे। इनमें से किस शब्द का एक अर्थ ऐतराज भी है? ऐतराज शब्द का अर्थ कौन सा है, दे रहा है शब्द दिए गए शब्दों में, ठीक है। तो बताएंगे ऐतराज देने वाला कौन सा है शब्द, ऐतराज शब्द का अर्थ कौन दे रहा है इसमें से। तो विपत्ति का मतलब क्या होता है? कष्ट, संकट कष्ट, आफत भी भी कष्ट है, लेकिन आपत्ति का मतलब क्या होता है? ऐतराज, ठीक है। तो जो आपका शब्द होगा ऐतराज के स्थान पर आप आपत्ति लिख सकते हैं। विपत्ति मतलब संकट होता है, ठीक है, आफत मतलब भी संकट ही है। आगे चलेंगे। दिए गए शब्द युग्म का सही शब्द युग्म ज्ञात कीजिए। कली और कली दो शब्द हैं और इन दोनों शब्दों में से कौन सा आपका सही युग्म है उसको पहचानना है। तो जानते हैं कली का मतलब क्या होता है? कली का क्या मतलब होता है? कली का क्या मतलब है? कली का मतलब होता है कलयुग, ठीक है, कलयुग। जबकि कली का क्या मतलब होता है? कली पुष्प की कलिका, ठीक है, कलिका, कलिका इस अर्थ में प्रयोग होता है। तो कलयुग और कलिका जहां पर होंगे वह आपका सही विकल्प होगा, ठीक है। विकल्प आपका, विकल्प कौन सा है? विकल्प आपका सही है डी, क्योंकि कलिका और कलयुग, कलयुग और कलिका इसी विकल्प में आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। जिनमें शक्ति ना हो, ठीक, ऐसे वाक्यांश के लिए इनमें से सबसे उपयुक्त शब्द कौन सा है? सब ठीक है, आप कौन सा उपयुक्त शब्द लगाएंगे? तो जिसमें शक्ति, जिसमें शक्ति ना हो, तो देखिए ना आया है और ना के स्थान पर अगर हम अ रख देते हैं तो अशक्त, ठीक है, जिसमें शक्ति ना हो उसके लिए हम लोग अशक्त का प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है। जबकि जिसको शोक ना हो उसके लिए हम लोग क्या कर सकते हैं? अशोक। जिसके मन में कोई शोक ना हो उसके लिए हम लोग कौन सा शब्द इस्तेमाल कर सकते हैं? अशोक, ठीक। तो जिसमें शक्ति नहीं है उसके लिए अशक्त शब्द का इस्तेमाल किया जाएगा वाक्यांश के लिए। जहाँ जाना संभव ना हो, जहाँ जाना संभव ना हो वाक्यांश के लिए सही शब्द कौन सा होगा? साथियों जहाँ जाना, ठीक है, गम्य, अगम, न का प्रयोग करें, अगम, ठीक, जहाँ जाना संभव ना हो अगम, सुगम जहाँ आसानी से पहुंचा जा सके, अजय जिसे पराजित न किया जा सके, ठीक है, जिसे जीता ना जा सके वह पराजय है, अजय, अजय है, ठीक है, जिसको जीता ना जा सके, अजय जिसको जीता न जा सके, ठीक है, इस चीज को आप लोग तैयार करेंगे। सुगम जहां सरलता से पहुंचा जा सके, ठीक है, सुगम जहां आसानी से पहुंचा जा सके। स्थानापन्न शब्द है और इसमें संधि विच्छेद कौन सा है, सही संधि विच्छेद दिया गया है कौन सा है, इसको पहचानेंगे। तो देखिए स्थान एक शब्द होता है, स्थान और आपन। आप लोग जानते हैं कि संधि जो होती है प्रथम शब्द के अंतिम वर्ण से और दूसरे शब्द के प्रथम वर्ण से होती है, ठीक है। अब इस दशा में जब ये चीज हो जाएगी तो यहाँ पर देखिए स्थान में इसको अलग करेंगे तो आपको मिलेगा, ठीक है, इस अ में और इस अ में, तो अ ह्रस्व दीर्घ अ ह्रस्व अ से मिल रहा है, तो ह्रस्व और दीर्घ अ को मिलने पर दीर्घ अ हो जाता है, जानते हैं आप लोग। और दीर्घ अ इस स्थान में जो हल वर्ण है इसमें जोड़ दिया जाए तो यह क्या हो जाएगा, बड़ा ना हो जाएगा, ठीक है। और पन्न जो उसके साथ में है उसको यहाँ हम लोग ले लेते हैं, तो स्थानापन्न जो है यह शब्द निर्मित होगा। लेकिन यह किस संधि में हुआ है साथियों, जानते हैं ह्रस्व अथवा दीर्घ स्वर के बाद समान स्वर ह्रस्व अथवा दीर्घ कोई भी आए तो उन दोनों के स्थान पर क्या हो जाता है, दीर्घ मात्रा वाला वर्ण हो जाता है, दीर्घ स्वर हो जाता है, ठीक है। ये सब उदाहरण के, ये किसका लक्षण है, दीर्घ संधि का है, ठीक है। तो दीर्घ संधि में ये प्रवृत्ति होती है, इस चीज को आपको कंठस्थ रखना है, ध्यान रखना है, तो तभी जाकर के आपकी चीजें आसान हो पाएंगी, ठीक है। और इसमें जब आप आपन्न जोड़ेंगे तो स्थानापन्न बन जाएगा, ठीक है। इसको, इसको मिला करके स्थानापन्न बना है। चलिए चीज़ें आपको आ, मैं आशा करता हूँ कि बहुत अच्छे ढंग से समझ में आ रही होंगी। आगे चलते हैं, क्वेश्चन पढ़ेंगे। जिस समास का पहला पद अव्यय हो तथा प्रथम पद प्रधान हो उसे कौन सा समास कहते हैं। देखिए इसमें समास का लक्षण बता दिया गया है, जिस समास का पहला पद अव्यय हो। साथियों जानते हैं आप लोग अव्यय मतलब एक प्रकार का अविकारी शब्द होता है जिसपे किसी भी प्रकार का परिवर्तन, बदलाव, विकार नहीं आता। तो आप अव्यय का जो लक्षण देखेंगे और प्रथम पद की प्रधानता वह अव्ययी भाव समास में देखने को मिलती है, ठीक है। तो यह जो विकल्प बी है आपका उदाहरण होगा। साथ ही देखिए तो द्वंद्व जो है, द्वंद्व समास में क्या होता है? पहला नहीं न दूसरा, बल्कि उभय पद प्रधान होता है। ठीक है, दोनों ही पद प्रधान होते हैं, उभय पद प्रधान समास क्या कहलाता है? द्वंद्व कहलाता है। बहुव्रीहि क्या है? दोनों पदों की अप्रधानता होती है। ठीक है, दोनों ही पद अप्रधान हो, बल्कि कोई तीसरा अर्थ देने वाला हो शब्द, दोनों पद प्रधान न हो, ठीक है, न हो और शब्द शब्द तीसरा अर्थ देता हो, तीसरा अर्थ दे, वही है बहुव्रीहि समास। ठीक है, जो कि रूढ़ हो, जो कि रूढ़ हो, ठीक है, रूढ़ हो। ये रूढ़ होना जरूरी है क्योंकि योग रूढ़ शब्द होते हैं आपके जितने भी बहुव्रीहि समास होते हैं। उदाहरण, द्विगु समास क्या होता है? संख्यावाची प्रथम शब्द, संख्यावाची पहला शब्द क्या हो? संख्यावाची हो, ठीक है, संख्यावाची हो प्रथम पद। ठीक, इस चीज को आप लोग नोट कर लें, याद रखिएगा। ठीक है, आगे चलेंगे। आज की सभा में अनेकों लोग उपस्थित थे। ठीक है, अनेकों लोग उपस्थित थे, वाक्य के किस भाग में अशुद्धि है? तो आज की सभा में अनेकों लोग उपस्थित थे। साथियों देखिए, जो अनेकों शब्द है, अनेकों का जो प्रयोग होता है यह इस रूप में बहुवचन में किया जाता है। ठीक है, किसमें किया जाता है? बहुवचन में। अनेक शब्द क्या है? बहुवचन बोधक है, तो यह यहाँ पर को में एक ही मात्रा आओ की मात्रा लगाने का कोई औचित्य नहीं है, यह स्वतः ही बहुवचन का है। ठीक है, तो अनेकों भाग में गलती या त्रुटि थी। ठीक, आगे चलेंगे। चित्र तुरंग न्याय रस से संबंधित प्रश्न है। आप लोग जानते हैं आचार्य भरत मुनि ने रस सूत्र बनाया था और उस रस सूत्र के चार व्याख्याकार हुए, उनमें से एक थे भट्ट लोलट, भट्ट भट्ट लोलट, भट्ट नायक, शंकुक, और एक है अभिनव गुप्त, ठीक है। भट्ट लोल्लट, भट्ट नायक, शंकुक और अभिनव गुप्त, ये चार व्याख्याकार हुए किसके? रस सूत्र के। ये चारों रस सूत्र के व्याख्याकार हैं, ठीक है। अब इन्होंने, इन्हों, इन्हीं में से शंकुक ने क्या किया कि चित्र तुरंग न्याय, ठीक है, सिद्धांत का प्रतिपादन किया, ठीक है। किसने किया? शंकुक ने किया, ठीक। अभिनव भारती, लोल्लट, नायक, ये सभी क्या हैं? रस सूत्र के व्याख्याकार हैं, ध्यान रखिएगा इस चीज को। आगे चलते हैं, तो जो आपका आंसर होगा वह विकल्प बी होगा, ठीक है। जिस छंद के प्रथम, जिस छंद के प्रथम तृतीय चरण बारह बारह मात्राएं, द्वितीय तथा चतुर्थ चरण में सात सात मात्राएं हों, साथ ही समचरणों के अंत में जगण, ठीक है, होता है, वह छंद कौन सा होता है? कौन सा छंद होता है? साथियों जानते हैं आप लोग बारह और सात के योग से जो छंद बनता है उसे हम लोग क्या कहते हैं? बरवै छंद कहते हैं, ठीक है। बरवै छंद है और यह बरवै छंद क्या है? एक प्रकार से देखा जाए तो यह क्या है? मात्रिक छंद है। कौन सा छंद है? मात्रिक छंद है। कैसा छंद है यह? मात्रिक छंद है। और इसके कितने चरण हैं? चार चरण हैं, ठीक है, चार चरण हैं। मात्रिक छंद है, चार चरण हैं। विषम चरणों में, विषम चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? बारह बारह, ठीक है। सम चरण में कितनी कितनी मात्राएं होती हैं? सात सात, ठीक है। अंत में क्या होना आवश्यक है? जगण, ठीक है। अंत में जगण होना आवश्यक है, जिसका जो चिन्ह है ये है, ठीक है। इस चीज को आपको याद रखना है, ठीक है, ये आप याद रखेंगे। और यह एक प्रकार का मात्रिक छंद है, इस चीज को भी आप याद रखेंगे, ठीक है। साथ ही देखिए मालिनी जो छंद है यह क्या है? यह वर्णिक छंद है, ठीक है। मालिनी मालिनी क्या है? वर्णिक छंद है, वर्णिक, जिसमें वर्णों की गिनती की जाती है, ठीक है, वर्णिक छंद है, वर्णिक छंद है। और देखिए तो आपका जो इंद्रवज्रा है, इंद्रवज्रा भी क्या है, एक प्रकार से देखा जाए तो यह भी छंद है जो कि वर्णिक छंद है, ठीक है। इंद्रवज्रा भी आपका वर्णिक छंद है, ठीक। चीज़ों को समझ लीजिएगा और इनके आपको मात्राओं के आधार पर भी चीज़ें आपको याद होनी चाहिए, ठीक है। मात्रा पे, वर्ण पर, तो वर्णिक छंदों में भी नाम ली आ, आता है इसका इंद्रवज्रा का, ठीक है। इंद्रवज्रा भी क्या है? वर्णिक छंद है। इंद्रवज्रा हुआ, उपेंद्र वज्रा हुआ, मालिनी हुआ, ये सभी क्या हैं? आपके वर्णिक छंद हैं। द्रुत, विलंबित, मंदाक्रांता, बसंतीलिका, कवित्त, मनहरण, ये सभी छंद आपके वर्णिक छंद हैं। जबकि दोहा, सोरठा, चौपाई और रोला, ये सब क्या हैं? आपके मात्रिक छंद हैं। और मात्रिक में भी देखें तो सममात्रिक जो छंद है वह चौपाई छंद है, ठीक है। चौपाई किस प्रकार का छंद है? सममात्रिक छंद है। और रोला क्या है? रोला आपका क्या है? विषम मात्रिक छंद है, ठीक है। इस चीज़ को याद रखेंगे और तभी चीज़ें आपके लिए सरल हो पाएंगी। दोहा किस प्रकार का छंद है? दोहा भी सममात्रिक छंद है, अर्ध सममात्रिक छंद जिसको कहते हैं, और सोरठा भी अर्ध सममात्रिक छंद है, ठीक है। आगे देखते हैं, आ, मान वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे, पंक्ति में कौन सा अलंकार है? साथियों आप लोग जानते हैं कि अनुप्रास अलंकार में क्या होता है? वर्णों की आवृत्ति होती है। साथ ही अगर वर्णों की आवृत्ति के अलावा पद की आवृत्ति हो या वाक्यांश की आवृत्ति हो, ठीक है, पद की आवृत्ति हो या वाक्यांश की आवृत्ति हो, साथ ही उसका अर्थ अन्वय करने पर अर्थ भिन्न हो तो वहाँ पर क्या होता है? लाटानुप्रास होता है। क्या होता है? लाटानुप्रास होता है। लेकिन यहाँ पर लाटानुप्रास दिया नहीं है ऑप्शन में, तो आपका जो विकल्प होगा वह क्या होगा? अनुप्रास होगा। ठीक है, जबकि जानते हैं आप लोग यमक अलंकार में क्या होता है, एक शब्द दो या दो से अधिक बार आता है और उस शब्द के अर्थ भी क्या होते हैं? भिन्न भिन्न। मतलब शब्दों, शब्द तो दो या दो से अधिक बार आए, लेकिन उसके अर्थ की जो भिन्नता होगी, अर्थों का जो द्वैत्व है, मतलब शब्दों का जो आवृत्ति है वह क्या है? यमक अलंकार है। और एक शब्द के अनेक अर्थ जहाँ पर होते हैं वहाँ पर श्लेष अलंकार होता है। जहाँ पे उपमेय है, उपमेय में क्या होता है? भेद रहित आरोप होता है उपमेय और उपमान के बीच में। ठीक है, तो भेद रहित आरोप उपमान उपमेय के बीच में होगा और श्लेष में अर्थों की आवृत्ति होगी। यमक में क्या होगा? शब्दों की आवृत्ति होगी। ठीक है, तो इस चीज को आप लोग याद रखेंगे। आगे चलेंगे। दूसरा विश्व हिंदी सम्मेलन, दूसरा विश्व हिंदी सम्मेलन कहाँ संपन्न हुआ था? ठीक है, तो आप लोग जानते हैं कि विश्व हिंदी सम्मेलन का जो प्रारंभ हुआ वह विश्व हिंदी सम्मेलन की शुरुआत जो है वह भारत से हुई और भारत में नागपुर एक स्थान है, उस स्थान से प्रारंभ होता है। ठीक है, विश्व हिंदी सम्मेलन का। लेकिन दूसरे ही साल क्या है कि जो दूसरा विश्व हिंदी सम्मेलन होता है वह पोर्ट लुई अर्थात मॉरिशस में हुआ, जबकि तीसरा जो आ, आपका सम्मेलन हुआ वह भारत में हुआ। ठीक है, भारत में तीसरा सम्मेलन हुआ और नई दिल्ली में। ठीक है, तीसरा जो सम्मेलन हुआ कहाँ पे हुआ? आपका भारत में हुआ। और पोर्ट ऑफ स्पेन त्रिनिदाद में कौन सा हुआ? तो त्रिनिदाद में जो हुआ था वो पांचवा था। ठीक है, त्रिनिदाद में पांचवा था, पांचवा सम्मेलन त्रिनिदाद में हुआ। और ब्रिटेन में छठा सम्मेलन हुआ था। ठीक है, छठा सम्मेलन ब्रिटेन में हुआ था। इस चीज़ को आप लोग नोट कर लेंगे। दूसरा कहाँ हुआ था? आप जानते हैं दूसरा हुआ था यहाँ पर पोर्ट लुइस में, तीसरा भारत में, तो चौथा कहाँ हुआ? फिर से मॉरिशस। ठीक है, मॉरिशस में, मॉरिशस में हुआ पहला, सॉरी चौथा मॉरिशस में, पहला कहाँ हुआ? आप लोग जानते हैं भारत में। ठीक है, चलिए ठीक है, तो दसवां कहाँ हुआ? दसवां भारत में। भारत में अभी तक में तीन बार हुए और बारहवां कहाँ हुआ? तो बारहवां जो है वो फिजी में हुआ, फिजी में हुआ। इस चीज़ को नोट रखेंगे। ग्यारहवां कहाँ हुआ? तो ग्यारहवां जो है अभी आ, कुछ दिनों पहले दो हज़ार अट्ठारह में हुआ था और वह सूरीनाम नामक, सूरीनाम या मॉरिशस में हुआ था, ठीक है। तो इस चीज़ को याद रखेंगे। सभी चीज़ों को आप लोग नोट कर लीजिएगा, नोट करने पे ही आपको याद होगा और बिना याद किए इन सब चीज़ों को मत रखिएगा, क्योंकि आपको परीक्षा देना है और परीक्षा की तैयारी आपकी बेहतर होनी चाहिए, ठीक है। तो बेहतर जब तक पढ़ेंगे तभी हो पाएंगे, ठीक। तो बेहतर होने के लिए बेहतर मेहनत करनी पड़ती है, ठीक है। आगे चलेंगे। पढ़े फारसी बेचे तेल, यह देखो किस्मत कुदरत का खेल, ठीक है। शिक्षित होकर के बेरोजगार होना, ठीक, और योग्यता होते हुए भी व्यवस्था के कारण निम्न स्तर का कार्य करना और विद्या का अपमान करना, फारसी पढ़े लोगों को प्रायः तेल बेचना पड़ता है ऐसा, ठीक है। तो आपके समक्ष दिया गया है लोकोक्ति और इसको आपको बताना है, ठीक है। तो इसका अर्थ जो होगा, योग्यता होते हुए भी व्यवस्था के कारण निम्न स्तर का कार्य करना होता है, ठीक है। इसका आप लोग ध्यान रखिएगा। ठीक ठाक न्याय हो जाना, इस वाक्यांश के लिए, लोकोक्ति के लिए, इसके लिए वाक्यांश के लिए एक लोकोक्ति सुने, सुनिश्चित करें। तेल देखो, तेल की धार देखो, दूल्हा को पत्तल नहीं बजनियों को थाल, दूध का दूध पानी का पानी करना, तू डाल डाल मैं पात पात। देखिए चार आपके समक्ष लोकोक्तियां हैं और इन चारों लोकोक्तियों में से जो सबसे उपयुक्त होगा आंसर आपका, जो उपयुक्त मतलब जो यह अर्थ दे ठीक ठीक न्याय हो जाना चाहिए, तो इसके लिए दूध का दूध पानी का पानी हो जाना ही क्या है, ठीक ठाक न्याय होता है, ठीक है। तो इस चीज़ को आप लोग नोट कर लीजिए, ठीक। दूध का दूध पानी का पानी होना ठीक ठीक न्याय होने के लिए है, ठीक है। तो इसको आप नोट करेंगे। साथ ही तू डाल डाल मैं पात पात, इसका अर्थ क्या होता है, एक से बढ़कर दूसरा चालाक, ठीक है, एक से बढ़कर दूसरा दूसरा चालाक, एक से बढ़कर दूसरा चालाक, ये अर्थ देता है। और दूल्हे को पत्तल नहीं बजनियों को थाल, मतलब जो जिसका हक है उसे नहीं मिलना, ठीक, जिसका हक हो उसे न मिलना, ठीक है। साथ ही तेल देखो तेल की धार देखो, मतलब कोई भी काम करो तो बड़ी सावधानी से, सावधानी से और धैर्य से, ठीक है, सावधानी से और धैर्य से काम लो, ये अर्थ होना चाहिए, ठीक है। सावधानी से और धैर्य से काम लो, यह अर्थ होता है, ठीक है, यह अर्थ होता है। इसको आप लोग देख लेंगे, नोट भी करना चाहें तो कर लीजिएगा। आगे चलते हैं। हिंदी साहित्य के आदिकाल को, हिंदी साहित्य, देखिए हिंदी साहित्य से संबंधित नामकरण का प्रश्न है। हिंदी साहित्य के आदिकाल को इनमें से किसने सिद्ध सामंत काल कहा है, ठीक है, सिद्ध सामंत काल। तो आप लोग जानते हैं साथी, जो राहुल सांकृत्यायन हैं वो सिद्ध सामंत काल नाम दिया है, ठीक है। डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने क्या कहा है, तो चारण काल कहा है या संधि काल भी कहा है इन्होंने, ठीक है। ग्रियर्सन ने भी क्या कहा है, ग्रियर्सन ने भी चारण काल कहा है, ठीक है। आचार्य हजार प्रसाद द्विवेदी, हजारी प्रसाद द्विवेदी ने क्या कहा है, हजारी प्रसाद द्विवेदी ने आदिकाल कहा है, ठीक है। क्या कहा है, आदिकाल नाम दिया है, ठीक। रामचंद्र शुक्ल का नाम कैसे भूल सकते हैं, रामचंद्र शुक्ल ने आदिकाल को क्या कहा है, तो साथियों जानते हैं रामचंद्र शुक्ल ने आदिकाल को वीर गाथा काल कहा है, ठीक, वीर गाथा काल कहा है, ठीक है। तो इन सब चीज़ों को आप लोग नोट कर लीजिएगा। ग्रियर्सन ने क्या कहा है, चारण काल कहा है, ठीक है। ग्रियर्सन ने क्या कहा है, ग्रियर्सन ने चारण काल कहा है, ठीक है। तो इसको आप लोग नोट कर लीजिएगा इन चीज़ों को, ठीक। देखिए आपके समक्ष एक पैसेज है और पैसेज को पढ़ करके हम लोग उससे संबंधित प्रश्नों के जवाब देंगे, ठीक है। जिस विद्यार्थी ने समय की कीमत जान ली वह सफलता को अवश्य प्राप्त करता है। प्रत्येक विद्यार्थी को अपनी दिनचर्या का समय सारणी अथवा तालिका बनाकर उसका पूरी दृढ़ता से पालन करना चाहिए। जिस विद्यार्थी ने समय का सही उपयोग करना सीख लिया उसके लिए कोई भी काम करना संभव नहीं। कुछ लोग ऐसे भी हैं जो कोई काम पूरा न होने पर समय की दुहाई देते हैं। वास्तव में सच्चाई इसके विपरीत होती है। अपनी कर्मठता और आलस्य को वे समय की कमी के बहाने छिपाते हैं। कुछ लोगों को अकर्मण्य रहकर निठल्ले समय बिताना अच्छा लगता है। ऐसे लोग केवल बातूनी होते हैं। दुनिया के सफलतम व्यक्तियों ने सदैव कार्यव्यस्तता में जीवन बिताया है। उनकी सफलता का रहस्य समय का सदुपयोग रहा है। दुनिया में अथवा प्रकृति में हर वस्तु का समय निश्चित है। समय बीत जाने के बाद कार्य फलप्रद नहीं होता। ठीक है, तो विकल्प देखेंगे, प्रश्न देखेंगे और विकल्प पर चर्चा करेंगे। कुछ लोग समय की बर्बादी के बहाने क्या छुपाते हैं, किस बहाने से छुपाते हैं समय की बर्बादी को? तो वो अपनी अकर्मण्यता को और आलस्य को। ठीक है, लोग समय की कमी के बहाने क्या छिपाते हैं? तो अपनी अकर्मण्यता छिपाते हैं और अपना आलस्य छिपाते हैं। अकर्मण्यता और आलस्य छिपाते हैं, अपना बातूनीपन नहीं, ये नहीं होगा, निठल्लापन भी नहीं। विद्यार्थी को सफलता प्राप्त करने के लिए आवश्यक क्या है? विद्यार्थी को सफलता प्राप्त करने के लिए आवश्यक है कि समय की दुहाई देना, दृढ़ विश्वास बनाए रखना, समय पर कार्य करना, समय की कीमत समझना। साथियों, आप लोग जानते हैं समय की कीमत के बिना सही से आप जानते हैं कि जो व्यक्ति समय की कीमत समझता है वही सफल होता है। ठीक है, कार्य किस स्थिति में फलप्रद नहीं होता, फलप्रद नहीं होता? तो समय न आने पर, समय अधिक हो जाने पर, समय बीत जाने पर, समय, साथियों जानते हैं आप लोग जब समय बीत जाएगा तो फिर काम क्या हो जाएगा, फलप्रद नहीं होगा। ठीक है, तो विकल्प जो सी है आपका सही होगा। अकर्मण्यता शब्द में उपसर्ग और प्रत्यय कौन से हैं? देखिए अकर्मण्यता एक शब्द है और इसमें कौन सा उपसर्ग लगा हुआ है और कौन सा प्रत्यय लगा हुआ है, तो आप लोग जानते हैं उपसर्ग कौन सा है, अ, और प्रत्यय त। ठीक है, तो अकर्मण्य, कर्मण्य और अकर्मण्य में देखेंगे तो उपसर्ग अ लगा हुआ है और प्रत्यय ता लगा हुआ है विकल्प के अनुसार। ठीक है, तो आपका जो विकल्प है वह विकल्प अ प्लस अ कर्मण्य धन ता। ठीक है, तो ता क्या है, प्रत्यय है, और अ क्या है, उपसर्ग। ठीक है, और ये क्या है, तो आपका मूल शब्द है, मूल शब्द चीज ये नोट कर लीजिएगा। ठीक है, तो साथियों देखिए ये सैंतीस प्रश्न मैंने इस प्रश्न पत्र में अर्थात प्रैक्टिस सेट में आपको सॉल्व कराए, और ये प्र, जो प्रैक्टिस सेट था वो प्रैक्टिस सेट की संख्या क्या थी, यह बीस नंबर का प्रैक्टिस सेट है जिसको हम लोगों ने सॉल्व किया है। ठीक है, तो आज की कक्षा, आज की कक्षा में हम लोग इतना ही रखेंगे। अगली कक्षा में नया प्रैक्टिस सेट मैं लेकर के आपके लिए उपस्थित होऊंगा। नमस्कार।